नमस्कार मित्रों, आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel sudhadairymedia में। तो दोस्तों, एक बार जब ये गाड़ी खरीद के आया था ट्रॉली, तो लोगों का कमेंट आया था कि भैया ट्रॉली सक्सेस है कि नहीं है, उस पर वीडियो बनाइए। तो बहुत दिनों से, मतलब तीन महीने से ट्रॉली आई है, लेकिन यूज नहीं हो रहा था। लेकिन अब दो तीन दिन से हमारे फार्म पर यूज हो रहा है। तो कितना सक्सेसफुल है, गोबर उठा रहे हैं, उठाने के बाद जहाँ गोबर गिराते हैं वहाँ ले जाएंगे गिराने। तो ट्रॉली को देखिएगा सक्सेस है कि नहीं है, ये आपके हाथ में है। और साथ में वहां से ट्रॉली जो आया था, मनीष इंटरप्राइज आया था पटना से, लगभग चार हजार रुपये के आसपास की ट्रॉली पड़ी थी। एक सौ दस रुपये के आसपास का ये फावड़ा पड़ा था। फावड़ा प्लास्टिक का है, तो इसका बेंट थोड़ा सा अभी सही नहीं हम लगा पाए हैं, इसको लगाएंगे अच्छे से तो थोड़ा उठाने में तकलीफ हो रहा है। लेकिन इसका भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हाथ से जब उठा रहा था तो सीमेंट पर घिस रहा था, लेकिन इससे बहुत आराम से उठता है। तो गाड़ी कैसी ट्रॉली चल रही है, गोबर में सक्सेस है या नहीं है, ये सब जरूरी है। और ट्रॉली लेना क्यों जरूरी है, अगर दस पंद्रह गाय रखते हैं तो ट्रॉली लेंगे तो आपका बहुत टाइम बचेगा, इसलिए कि ट्रॉली में कम से कम दस से पंद्रह डबरा जैसा, मतलब गमला दस डब गमला जैसा इसमें गोबर आ जाएगा, मतलब पाँच से छः गायों का गोबर इकट्ठा आ जाएगा इसमें। और गमला लेकर जब हम फेंकते हैं तो एक या दो गाय का उसमें गोबर उठा पाते हैं। तो इसलिए ट्रॉली जरूरी है। ट्रॉली रहेगा तो आदमी का बचत होगा, नहीं तो दिन भर हमारा इतने दूर में, अभी पाँच दिन से एक आदमी मतलब दिन भर लगा देता था गोबर उठाने में, केवल ये सत्रह अठारह ही गायों का, बाहर वाली गायों का ही केवल, जब फर्श नहीं था। लेकिन अब आज देखिए हम अकेले गोबर उठाने में कितना मतलब देर हो रहा है। इससे थोड़ा सा अभी उठाने में दिक्कत हो रहा है, क्योंकि ये फर्श हमारा सही नहीं बन पाया है। तो ये नाली जो हमारा बना है इससे चौड़ा ऐसे नाप के बनाना पड़ेगा। ये जो है इसके हिसाब से जब बनेगा तब जाके एकदम बढ़िया रहेगा, हाथ भी नहीं गंदा होगा और काम भी फटाफट होगा। तो दोस्तों ये देख सकते हैं, इससे उठाने में कितना आराम है और हाथ से ज़्यादा ही उठ रहा है। कितना भी कम उठ रहा है तो हाथ से ज़्यादा ही उठता है, डबल डबल करके उठता है। और अब इसमें इतना गोबर उठाने के बाद हम ले जाके गिरा के दिखाएंगे। गाड़ी मेन बात है चला के गिरा के दिखाना कि सक्सेस है कि नहीं है। तो कितना तकलीफ हो रहा है ले जाने में या आराम से जा रही है, वो चीज़ पर बात होगी। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए, देखिएगा। गिराने जाएंगे वो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन चलने में आराम है कि नहीं है। तो भाई कैमरा संभाल रहा है तो उसको फोकस करने के लिए बोलेंगे कि मतलब चला रहे हैं उस समय मतलब चल रही है कि नहीं चल रही है अच्छे से, वो देखना जरूरी है। जहाँ तक फर्श है दोस्तों वहाँ तक आराम से चलेगी, बाकी मिट्टी पर थोड़ा दिक्कत होगा। ये चक्के को दिखाने के लिए बोलूँगा, चक्का जो ये वाला है इससे थोड़ा चौड़ा होना चाहिए, चक्का थोड़ा सा बड़ा होता तो और मजा आता। ट्रॉली एकदम बढ़िया है, लेकिन जो चीज़ कमी है वो चीज़ बताना जरूरी है। भले थोड़ा महंगा पड़े, सामान जब लेते हैं तो अच्छा लेना चाहिए। तो देखिए कितना मतलब हाथ भी नहीं गंदा हो रहा है और गोबर भी अच्छे से उठ जा रहा है। थोड़ा थोड़ा गोबर लगा है तो भाई फर्श पर थोड़ा थोड़ा तो दिक्कत आएगा ही, पूरा एकदम चट नहीं होगा, थोड़ा सा रहेगा तो इसको पानी से धोना है। अभी इसको देखिए अब लेकर चलते हैं। फर्श पर देखिए कितना एकदम स्मूथ चल रहा है। इसमें लगभग सौ के जी से ऊपर मतलब गोबर हो सकता है मेरे अंदाज से। आपका क्या अंदाजा लगता है? सौ किलो से ऊपर है। अब नज़दीक से चाके को दिखाइए, यहाँ कितना आराम से चल रहा है, लेकिन उधर थोड़ा सा दिक्कत आएगा। तो उस साइड में हम जब निकलेंगे तब हम इसको दिखाने का कोशिश करेंगे। यहाँ से अब हमारा कच्ची मिट्टी आ गया तो यहाँ से दिक्कत हो रहा है। अब हमको ऐसे घुमाना पड़ेगा, देखिए अब हमको आगे होना पड़ेगा और गाड़ी पीछे, तब जाके थोड़ा आराम से चलेगा। मिट्टी है यहाँ तक, अब अपना जहाँ तक ये लगाना है वहाँ तक अपने को फर्श चाहिए, तब जाके एकदम रोड के नज़दीक अगर अपना फार्म होता तो और बेहतर होता। अब यहाँ से नीचे से दिखाइए, कैमरा नीचे से दिखाइए कि मतलब रोड खराब है, मिट्टी ईटा है, तो भी देखिए लोड मतलब सौ के जी का वजन लेके मैं कितना आराम से चल रहा हूँ। थोड़ा सा ये रास्ता अगर प्लेन होता तो थोड़ा भी मेहनत नहीं होता, एकदम आराम से चला जाता। गाड़ी चलाने में एकदम बढ़िया है। खाली ये ईंट जो है इतना छोटा चक्का है और ईंट बड़ा बड़ा आगे पड़ जा रहा है, वही दिक्कत हो रहा है। तो ऐसे ईंट पर तो बड़ी बड़ी गाड़ी भी नहीं आ पाती है। तो ये छोटी सी ठेला की क्या। अब यहाँ से मेन ले जाके गिराना कितना मतलब अच्छा से गिर रहा है या कैसे, वो दिखाना जरूरी है। तो थोड़ा सा अब अपने स्टाइल में आ जाते हैं। देखिए ऐसे हम ठेले को लेकर चलते हैं, तब जाके आराम मिलता है। अब देखिए थोड़ा सा भी जगह के चलते लोड पड़ रहा है और दूरी ज़्यादा है गोबर फेंकने का, क्योंकि सारा खेत हमारा जो है गोबर गोबर हो गया है। तो अब रोड के पास हम ले जा रहे हैं, कोई खींचने में मेहनत नहीं लग रहा। अब देखिए कितना ऊंचा चढ़ाई है रोड पर, तो भी देखिए सौ के जी का वजन लेके हम यहाँ आ गए। अब देखिए रोड पे कितना आराम आ रहा है, देखिए अपने आप चल रही है, मतलब एकदम कितना आराम से चल रही है। अब दोस्तों यहाँ गोबर गिरा रहे हैं, खड्डा जैसा है रोड के पास, तो अपना देखिए गिराने के लिए ये थोड़ा सा यहाँ दिक्कत है, गिराने के बाद ऐसे गाड़ी को, तो गोबर अभी गिला गिला ज़्यादा है, इसमें थोड़ा सा लगा हुआ है। फावड़ा नहीं लेकर आया वीडियो बनाने के चक्कर में, अगले बार फावड़ा से गिराया जा रहा था। तो ये सब चीज़ें हैं। अब इधर से खाली ट्रॉली लेकर जाने में कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों अब यहीं पर रोड पर बात कर लेता हूँ, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। ट्रॉली एकदम काम की है, दस से बारह गाय अगर आपके फार्म में है, पंद्रह है बीस है, तो थोड़ा सा और बड़ा भी बना सकते हैं। ये जो पतरा चदरा जो है ये थोड़ा मजबूत बना सकते हैं। और सब लोग बनाने का मतलब तो सबके पास है नहीं, तो ट्रॉली पटना मनीष इंटरप्राइज आप मंगा सकते हैं। मैं कोई मार्केटिंग नहीं कर रहा हूँ या मैं कोई ऐसा भी नहीं बोला हूँ वहाँ से लीजिए, अगर आपके एरिया में मिलता है तो वहाँ से ले सकते हैं कहीं से भी। ट्रॉली एकदम सक्सेस है और ये जो पहिया है ये थोड़ा सा बड़ा और थोड़ा सा चौड़ा होगा तो और बढ़िया रहेगा। और हमारा वीडियो अगर मनीष इंटरप्राइज के मनीष भैया देख रहे हैं तो उनसे भी रिक्वेस्ट है कि हमारे लिए एक गिफ्ट में बना दीजिएगा, ऐसा आपका प्रचार भी हम कर दिए हैं, अब जानिए कि तो गिफ्ट में हमारे लिए बना दीजिएगा। थोड़ा सा चक्का चौड़ा होना चाहिए और ये चक्का थोड़ा सा चौड़ा और थोड़ा सा बड़ा लगा दीजिएगा तो हमारे लिए बहुत बढ़िया होगा। और गिफ्ट हमको नहीं चाहिए भैया, आपने जो गिफ्ट जीवन में दे दिया है हमको वो कोई नहीं दिया है। जब मैं मुसीबत में था तो सबसे पहला अनुदान आपका आया था, सबसे पहला मतलब सपोर्ट आपका आया था, सब कुछ आपके जैसा भाई हो तो कभी dairy farm फेल नहीं होगा। रातों रात फ़ोन करके वीडियो देखने के बाद मनीष भाई ने बताया था कि अगर पचास साठ हज़ार एक लाख तक का आपको इमरजेंसी ज़रूरत है, जब मेरे से मांग के ले लीजिएगा और डेयरी मत बंद करना। तो ऐसे ऐसे भाई होना चाहिए बिहार में, ऐसे ऐसे लोग हैं भी। तो ट्रॉली पर बात आज थी, तो बताना जो भी चीज़ किसान मेरे साथ जुड़े हैं वो सब कुछ पूछते हैं। ट्रॉली थोड़ा सा मनीष भाई की नरम है, थोड़ी सी नरम है, क्योंकि जितना पैसा लगाएंगे उतना ही अच्छा मिलेगा। थोड़ा सा महंगा ट्रॉली हो जाए, पाँच से छः हज़ार तक भी हो जाए तो ठीक है, लेकिन थोड़ा मजबूत होना चाहिए, क्योंकि इस पर ऐसे लेकर आते हैं तो इस पर ऐसे गिराते समय लोड पड़ता है, उसी समय थोड़ा सा दिक्कत होता है। बाकी सब कुछ बढ़िया है, चक्का थोड़ा सा चौड़ा चक्का चाहिए हमको हमारे रिक्वायरमेंट से। बाकी जिसके पास आठ दस गाय है उनके लिए सबसे बढ़िया ट्रॉली है ये, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम बढ़िया से चल रही है। अब देखिए, अब इधर से खाली ले जाने में कोई दिक्कत नहीं होगा, यही चीज़ है। ट्रॉली एकदम बढ़िया है दोस्तों, तो आप ट्रॉली मंगाने के लिए मंगा सकते हैं या खुद भी बनवा सकते हैं, जो भी है, लेकिन ये ट्रॉली बहुत बढ़िया चीज़ है। चलिए वीडियो का एंड करते हैं यहीं पर, और जय श्री राम, जय श्री राधे। अभी अगला वीडियो आएगा, दूसरा हर एक टॉपिक पर बनेगा, जो जो चीज़ फार्म में यूज होता है सभी पर वीडियो बनता रहेगा। और हमारा ये फार्म का पूरा अंदर आने के लिए ये मेन रोड से अंदर का गेट है दोस्तों। तो फार्म बाहर ही बनना चाहिए। लोगों का, बहुत लोगों का कमेंट था कि गांव में फार्म होना चाहिए या खेत में होना चाहिए, तो खेत भी दोस्तों कितने लोग का गांव में ही होता है, तो फार्म जितना घर गांव से दूर रहे उतना अच्छा रहता है। गांव के नज़दीक जितना रहेगा उतना तकलीफ बढ़ता है, क्योंकि लोग बार बार देखने आते हैं तो तकलीफ होता है, औरतें ज़्यादा आएगी तो और तकलीफ होगा। फार्म में अपना कोई ना आना चाहिए, ऐसा होना चाहिए। गेट भी यहाँ जैसे ये देख सकते हैं, गेट के लिए पिलर दिया हुआ है, तो हम मेन गेट भी लगाएंगे, फिर गायों के पास भी गेट लगेगा, दो गेट रहेगा, तो उस टाइप से आपको भी बनाना पड़ेगा। अंदर ज़्यादा लोगों का एंट्री नहीं रहे तो ही सक्सेस होगा, नहीं तो यार इस बिजनेस में बहुत ज़्यादा नज़र गुजर लगता है। तो वीडियो दूसरे टॉपिक पर चला गया, यहाँ आज वीडियो का एंड करता हूँ। और सभी से जय श्री राम, जय श्री राधे। थोड़ा सा वीडियो आज का सही भी नहीं आएगा तो सपोर्ट कीजिएगा, किसान का मेहनत है, मेहनत के लिए सपोर्ट कर दीजिएगा। सभी को जय श्री राम।